Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains Cengage Mathematics, जिसके थ्रू आपकी IIT-JEE mains और JEE advanced की एक कॉम्प्रहेंसिव और डिटेल्ड तैयारी हम करवा रहे हैं 11th एंड 12th स्टैंडर्ड के मैथमेटिक्स को पूरे तरीके से कॉम्प्रहेंसिवली कवर करते हुए। एक अच्छी तैयारी यकीनन तौर पर यह है क्योंकि हम बहुत ही डिटेल्ड मैनर में हर एक कंसेप्ट को पढ़ रहे हैं। सेंगेज मैथमेटिक्स का पैकेज पांच किताबों में डिवाइडेड है, coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री। हम ये सारी बुक्स के हर एक चैप्टर के हर एक कंसेप्ट को एक एक करके पढ़ते हैं, उनके इलस्ट्रेशन और एग्जाम्पल्स करते हैं। इसके बाद हम इनकी एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस करते हैं ताकि हर कंसेप्ट को रिवाइज करवाया जा सके और आपको ये एहसास, यकीन और भरोसा दिलाने के लिए कि एक, एक आसान सी एग्जाम है जिसे क्रैक करना यकीनन तौर पर बहुत टफ नहीं है। इसके लिए हम जे डबल ई एडवांस्ड के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी करते हैं उस चैप्टर के कंप्लीशन पर। तो बिल्कुल आज के इस लेक्चर में हम वापस से अपने parabola के डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे जिसमें हम इसकी एक्सरसाइजेस डिस्कस कर रहे हैं। ये सब कुछ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा है, कोई चार्जेस नहीं लेते हम, कोई सब्सक्रिप्शन खरीदने को नहीं कहते, कोई ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन जैसा हमारा कोई मॉडल नहीं होता। हम 100% free of cost quality online education kindergarten से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक डिलीवर करते हैं। आप हमारे पीडीएफ्स, नोट्स और ई बुक्स के लिए टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको एक लिंक दिखाई देगा गेट नोट्स, वहां क्लिक करके देखते हैं आज के लेक्चर में क्या चीज़ें अनफोल्ड होती हैं। ये रहा आज का आपका पहला क्वेश्चन जो कि किस कैटेगरी पर बेस्ड है, ये लिंक्ड कॉम्प्रहेंशन टाइप क्वेश्चंस हैं। यानी आपको एक पैसेज दिया जाएगा और इस पैसेज पर बेस्ड आपको क्वेश्चंस करने होंगे। ये आज के आपके रहे क्वेश्चंस। तो सारे क्वेश्चंस हम अटेम्प्ट करेंगे, पर पहले इस पैसेज से जो जो भी चीज़ें यू नो इन्फर की जा सकती हैं, जितने भी इसके इंटरप्रिटेशंस निकल सकते हैं, वो सारी चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं। पहली चीज़ वो क्या कह रहे हैं, टेंजेंट टू दिस parabola. तो सर ये एक parabola मुझे दिख रहा है जिसके बारे में मेरा ओपिनियन बड़ा सिंपल सा है कि ये एक स्टैंडर्ड सा parabola है जिसमें थोड़ी सी चीज़ें डिफर कर गई है, बट ठीक है। At the point of intersection of the y axis, है ना, मतलब इस parabola का, इस parabola का जो वाई एक्सिस से इंटरसेक्शन है, वहां पर जो आपने टेंजेंट ड्रॉ की है वो टेंजेंट इस सर्कल को भी टच करती है। कुछ बातें दिमाग में you know I hope pass हो चुकी होंगी जब तक मैंने कहा, आपने थोड़ा इसे विजुअलाइज कर लिया होगा, इसका वाई एक्सिस से इंटरसेक्शन भी सोच लिया होगा कैसे निकालेंगे, और ये भी सोच लिया होगा कि वो जो इंटरसेक्शन आ जाएगा उस पर टेंजेंट की इक्वेशन क्या होगी, ये भी आराम से निकाल लेंगे। और जब इतना कुछ कर ही चुके हैं तो फिर हम ये भी कंडीशन अप्लाई कर देंगे कि सर अगर वो टेंजेंट है इस सर्कल की भी, तो इस सर्कल के सेंटर से उस टेंजेंट की परपेंडिकुलर डिस्टेंस इसकी रेडियस के इक्वल होगी। आई होप ये सारी बातें आपको क्लिक कर गई। इस दरमियान उसने कुछ और भी लिखा है, no point of the parabola is below the x axis. इसका क्या मतलब है, इस बात का क्या औचित्य है, यही आज के हमारे क्वेश्चन का पहला इंपॉर्टेंट जरूरी पार्ट है जो कि आपके इस क्वेश्चन का क्रक्स होगा। जब कोई कह रहा है No point of the parabola is below the x axis, इसका क्या मतलब है सर? मुझे जो जो सिंपल सा थॉट समझ आता है वो इतना सा यही है कि अगर कोई भी पॉइंट एक्स एक्सिस के नीचे नहीं है, मतलब क्या? आप सोच के देखो ना, अगर आप इसका ग्राफ बनाओगे तो ये कैसा दिख रहा है? ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं दिख रहा आपको? बिल्कुल सर दिख रहा है। और अगर ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिख रहा है तो आपके दिमाग में क्या थॉट आता है? सर एक parabola. और ये कैसी क्वाड्रेटिक है आप देखो, इसको भूल जाओ, ये ऐसा नहीं दिख रहा a x square plus b x plus c हमारे जो स्टैंडर्ड parabola होते थे जो क्वाड्रेटिक क्या बनाते हैं एल्जेब्रा में, जो हम और डिटेल्ड मैनर में पढ़ेंगे। सर अगर ऐसा कुछ है तो आप कहना या करना या बोलना क्या चाह रहे हो? मैं आपसे बस इतना सा कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं तो वो ग्राफ कैसा बनेगा? मेरा यकीन है वो ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, लेकिन इस दौरान आपने गलती कर दी सर। ये जब आपने ग्राफ बनाया तो आपने ये बना दिया कि इस ग्राफ में इस कर्व का कुछ हिस्सा एक्स एक्सिस से नीचे भी है, ये तो गलत है, ऐसा तो उसने मना किया। तो उसने क्या कहा है? उसने आपसे कहा कि इस कर्व का हमेशा ये बात इंश्योर्ड है कि आपका जो कर्व है वो हमेशा एक्स एक्सिस के ऊपर है। ऐसा वो कुछ कहना चाह रहा है? क्या आपको ये बात समझ आ रही है? मैं बस इतनी सी बात आपसे कहना चाह रहा हूँ कि अगर ये कर्व हमेशा एक्स एक्सिस से ऊपर है, मतलब मैं क्वाड्रेटिक के थ्रू ये कह सकता हूं क्या कि सर इस कर्व का एक्स एक्सिस से ऊपर रहने का एक ही तरीका हो सकता है कि इसके कोई भी रियल रूट्स ना हो, इवन एक भी रियल रूट ना हो। जो आप कहते हो कि equal and you know real root, मतलब दोनों रूट्स इक्वल होंगे और रियल होंगे, वो केस भी ना हो, ये हमेशा एक्स एक्सिस से ऊपर रहे। मेरा ये कहना है ये सिर्फ तब ही संभव है, ये सिर्फ तब ही पॉसिबल है जब ये parabola के कोई भी रियल रूट्स ना हो। अगर मैं आपसे पूछूं कि किसी भी parabola का कोई भी रियल रूट ना हो तो वो कौन सा केस होता है? सर वो होता है जब आपका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव होता है। क्या आपको ये बात याद है? तो अगर इस parabola का मैं डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव रखूं, है ना, आई होप आपको याद है, तो कितना हो जाएगा दिस स्क्वायर, ये कितना a square minus four into this into this, so ये माइनस फोर, और ये क्या होना चाहिए? ये होना चाहिए नेगेटिव। आई होप ये बात आप समझ पा रहे हो। यानी आप कहना चाह रहे हो सर ए प्लस टू और आपका ए माइनस टू क्या होना चाहिए? नेगेटिव। आई होप आपको ये बातें पता है। अब मैं एक छोटी सी मेथड इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूं जिसे आप कहते हैं वेवी कर्व मेथड। याद है आप सभी को वेवी कर्व मेथड? इसमें हम क्या करते हैं सर, हमारा नंबर लाइन नंबर स्केल बनाते हैं, और आप वैसे तो इसको देखकर ही आपको लिखते आना चाहिए, बट चूंकि ये वेवी कर्व मेथड मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ क्योंकि हर बार चीज़ें बस इतनी सी आसान ना रहे ऐसा ज़रूरी नहीं है, तो और भी अगर फैक्टर्स हो तो कैसे सोचेंगे उस बारे में बात करते हैं। यहाँ पर जो मुझे you know roots मिलेंगे, जो जो पॉइंट्स मिलेंगे वो होंगे माइनस इन्फिनिटी टू टू और इन्फिनिटी। माइनस टू से टू के बीच में जीरो मिलता है, zero plus two positive, zero minus two negative, positive into negative negative, तो ये जोन होगा आपका नेगेटिव, ये होगा पॉजिटिव और ये भी होगा पॉजिटिव। आपको क्या चाहिए? नेगेटिव। अगर आपको चाहिए नेगेटिव तो नेगेटिव कहाँ है? माइनस टू से टू के बीच में। तो पहले तो मैं ये कंक्लूड करूंगा कि सर जो ए आपका होगा वो माइनस टू से टू के बीच में ही होना चाहिए। Ready all get that? मतलब अगर आपका ए माइनस टू से टू के बीच में है तो आपका कर्व हमेशा एक्स एक्सिस से ऊपर होगा, जो आपके इस क्वेश्चन की आखिरी कंडीशन थी। No point of the parabola is below the x axis, no point of the parabola is below the x axis. Anyway, उसने थोड़ा सा जिस तरीके से इसे कहा, मैं ये कहूँगा कि यहाँ पर इक्वल साइन लेने में भी कोई बुराई नहीं है। इक्वल साइन लेने में भी कोई बुराई इसलिए नहीं है क्योंकि उसने ये नहीं कहा है कि ये पूरे तरीके से एक्स एक्सिस के ऊपर रहना चाहिए। उसने ये कहा था कि इस parabola का कोई भी हिस्सा एक्स एक्सिस के नीचे नहीं है, तो एक्स एक्सिस को टच कर सकता है। बिल्कुल हमने इस बात का वायलेशन तो नहीं किया ना कि हम एक्स एक्सिस नीचे ले गए, यानी एक्स एक्सिस को टच कर सकता है, मतलब इसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो सकता है। और अगर इसका डिस्क्रिमिनेंट जीरो हो सकता है तो एक छोटा सा करेक्शन आप यहाँ पर लेकर आएंगे कि माइनस टू और टू को आप इंक्लूड करेंगे, आप उसके ऊपर क्लोज्ड ब्रैकेट लगाएंगे। क्यों लगाएंगे सर? क्योंकि अगर मैं माइनस टू और टू रख देता हूं तो इसके रूट्स मिलेंगे, लेकिन उस केस में वो एक्स एक्सिस को बस टच कर रहा होगा, मतलब रूट्स रियल एंड इक्वल होंगे। पर फिर भी हमने ये इंश्योर ज़रूर किया कि आपका कर्व, आपका कर्व एक्स एक्सिस के नीचे नहीं गया। क्या ये बातें समझ आई? वो ओपन ब्रैकेट मैंने गलती से लिखा था, मैंने इसे ऐसे रीड या ट्रीट कर लिया था कि आपका ये हमेशा एक्स एक्सिस से ऊपर होना चाहिए। बिल्कुल ये एक तरीका है इस बात को समझने का, पर अगर ये एक्स एक्सिस को टच भी करे तो बुराई नहीं है, बस ये इंश्योर किया जाए कि एक्स एक्सिस के नीचे ना जाए। क्या इतनी बातें आपको समझ आई? अब हम थोड़ा इन बातों का इन्फेरेंस निकालने की कोशिश करते हैं कि इन सारी बातों का क्या मतलब निकलेगा। मैं पहले तो शुरुआत इसी पॉइंट से करता हूं कि सर आप एक बात बताओ, आपने मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकाल ली, बिल्कुल निकाल ली। अब एक छोटा सा पॉइंट निकालो सर, क्या हालातों के अंदर आपका ये जो parabola है, ये जो parabola है ये वाई एक्सिस को कहाँ टच कर रहा होगा, कहाँ इंटरसेक्ट कर रहा होगा। अगर मैं क्वेश्चन सब पढ़ लूँ जरा तो क्वेश्चन का क्या मतलब है? The radius of the circle when A attains its maximum value. मेरे ख्याल से जब ए अपनी मैक्सिमम वैल्यू लेता है तो सर ए माइनस टू से टू तक हो सकता है, तो ए की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी? प्लस टू, है ना। आई होप आपको समझ आ रहा है। तो आपका parabola क्या बन जाएगा सर? आपका parabola बन जाएगा y is equal to x square plus, है ना, ये कितना है सर ए एक्स, यानी कितना हो जाएगा two x plus one. Do you all agree with that? अब आप मुझे ये बताइए ये वाई एक्सेस पर कहाँ इंटरसेक्ट करता है? सर पॉइंट बड़ा सिंपल सा है, जब ये वाई एक्सेस पर इंटरसेक्ट करेगा, जब ये वाई एक्सेस पर इंटरसेक्ट करेगा तो एक्स कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा? जीरो। आई होप ये बात आप सब जानते हैं, बड़ी सिंपल सी बात है सर। अगर ये वाई एक्सेस को इंटरसेक्ट करेगा तो एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होना तय है, तो मैं एक्स की जगह क्या रख देता हूँ? जीरो। तो जीरो प्लस जीरो प्लस वन तो कितना हो जाएगा? वन। तो कितना हो जाएगा? जीरो कॉमा वन। तो वाई एक्सेस को ये जीरो कॉमा वन पर इंटरसेक्ट करता है। मुझे चाहिए जीरो कॉमा वन पर इस कर्व पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की इक्वेशन। आपको याद है सबसे आसान तरीका t is equal to zero. ये आपको किसी भी कर्व में हेल्प करेगी। आपको उस पॉइंट पता हो उस कर्व पर और वो कर्व की इक्वेशन पता हो तो t is equal to zero apply करते हैं और क्या लिखते हैं इसकी टेंजेंट की इक्वेशन। सिर्फ कोई और तरीका नहीं हो सकता, क्या हो सकता है? याद है डिफरेंशिएशन वाला तरीका, मतलब कोई फॉर्मूला याद करने या रटने की जरूरत नहीं है, बस यही बात मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ कि नहीं है।
दोनों तरीके आपके पास हैं, या तो t is equal to zero try कर लीजिए, डिफरेंशिएट कर लीजिए। मैं दोनों तरीके आपको बता देता हूँ। जैसे मान लो मैंने डिफरेंशिएट किया, तो डिफरेंशिएट करूंगा तो क्या होगा, वो ऑल्दो थोड़ी सी लेंथी प्रोसेस है पर वो हमेशा आपके लिए काम करेगी। जैसे t is equal to zero, हम दोनों से सीखते हैं। डिफरेंशिएट किया तो dy by D x कितना आया sir, dy by d x आपका निकल कर आता है, ध्यान से देखिएगा कितना, टू एक्स प्लस टू, है ना, वन का differentiation zero, zero comma one पे आपने ड्रॉ किया तो एक्स की जगह क्या रख दीजिए, जीरो, तो d y by d x, d y by d x at which point, at zero comma one कितना आता है sir, at zero comma one it turns out to be two. क्या इस बात से आप सब सहमत हैं? तो ये आती है आपकी d y by d x की वैल्यू। बहुत बढ़िया। अब आपका क्या कहना है सर, अब अगर मैं इस टेंजेंट की इक्वेशन लिखना चाहूँ तो मुझे टेंजेंट की स्लोप पता है, मुझे टेंजेंट किस पॉइंट से पास होती है ये पता है। I hope यहाँ से आप लिख सकते हो। इसके अलावा पहले अगर यहाँ से इक्वेशन लिखना है तो आप क्या लिखोगे, आप लिखोगे y minus y one is equal to m x minus x one, तो ये आपकी लाइन की इक्वेशन हो जाएगी क्या, two x minus y plus one is equal to zero. आप इसी टेंजेंट की इक्वेशन तक एक और तरीके से पहुंच सकते थे जो कि क्या होता है, t is equal to zero. वो कैसे करते थे सर, ध्यान से देखिएगा। उसको करने का तरीका बड़ा आसान सा रहता है, उसको करने का तरीका होता, बहुत ध्यान से समझना। मैं यहाँ पर t is equal to zero apply करता, यही पूरी प्रोसेस मैं एक बार और बता देता हूँ t is equal to zero वाले तरीके से। वो क्या कहता है सर, y की जगह रखिए y plus y one by two, तो आप क्या रखेंगे, आप रखेंगे y plus one by two. X square को रिप्लेस करिए x एक्स वन से, तो एक्स स्क्वायर को रिप्लेस किया x एक्स वन से, तो जीरो इंटू एक्स कितना, जीरो। आई होप कोई कंफ्यूजन नहीं है। एक्स को रिप्लेस करिए x plus x one by two से, तो x प्लस एक्स वन यानी x plus zero by two, तो कितना हो जाएगा सर, वो हो जाएगा x बाई टू। और आपके पास ये वन तो है ही, इसे कुछ मत करिए, वन ऐसा कैसा रखिए, कोई परेशानी या कोई तकलीफ तो नहीं। अब अगर कुछ छोटे मोटे चेंजेस या बदलाव हम करने की कोशिश करें तो एक बड़ी बेसिक सी बात मैं करना चाह रहा हूँ, इस वन को क्या मैं टू बाई टू लिख लूँ तो आपको कोई आपत्ति तो नहीं? ऐसा क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि सर बड़ी सिंपल सी बात है, उस केस में अब आपकी चीज़ें सॉर्टेड है। क्यों सॉर्टेड है, क्योंकि आप देखो ये ज़ीरो तो हट गया, अब सबके डिनोमिनेटर में टू है, तो ये भी आपस में ऐड होकर डिनोमिनेटर में टू, ये तो टू है ही, तो ये टू हटा देता हूँ और यहाँ से भी ये टू हटा देता हूँ, तो मुझे ये इक्वेशन कैसी दिखेगी, मुझे इक्वेशन कुछ ऐसी दिखेगी। और अगर मैं वापस इसे लिखूं तो आपको दिख रहा होगा मैंने कुछ गड़बड़ किया क्या, क्योंकि यहाँ पर ये टू एक्स माइनस वाई नहीं दिख रहा है। हाँ, वहाँ पे टू भी था, मैंने वो टू नहीं लगाया था, इसका एक टू भी था जो मैं लिखना भूल गया था, राइट। तो यहाँ पर ये टू भी रहा होगा जो कि हमें लगाना चाहिए था, जो मैंने नहीं लगाया है ना। तो अगर ये फाइनली आप टू लगाते तो क्लियर सी इक्वेशन वापस क्या बन जाएगी, two x minus y plus one, जो कि ये यही थी। तो आप दोनों तरीकों से ये ला सकते थे। मैं कहूँगा इसके बजाय, बेशक ये तरीका एकदम वाजिब और सही तरीका है, पर इसके बजाय प्रेफर करिएगा t is equal to zero, जिससे हम फटाफट, मतलब ना डिफरेंशिएट करना है ना वैल्यू पास करनी, फिर m निकालना है, फिर स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन निकालनी, उससे आसान और अच्छा तरीका होगा t is equal to zero.
तो हमें क्या मिल गई सर, हमें आपकी इस पॉइंट जीरो कॉमा वन पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की इक्वेशन मिल गई। अब क्या, अब आप जानते हो क्या वो पूछ रहा है, वो वो बोल रहा है रेडियस ऑफ द सर्कल। तो सर्कल की रेडियस कौन सी बड़ी बात है, बड़ा बेसिक सा थॉट है। कैसा थॉट है और क्या थॉट है सर, जब रेडियस ऑफ द सर्कल आपको निकालनी है तो आप सर्कल की इक्वेशन देखो, सर्कल का सेंटर है zero comma zero. So technically question क्या है, क्वेश्चन है जीरो कॉमा जीरो से इस लाइन की जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो किसके इक्वल होगी, रेडियस के, जो कि क्या है आर। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है भाई, सिंपल सी बात है। जीरो कॉमा जीरो से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो zero into two zero, zero into minus one zero plus one, है ना, मॉड लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि वन ही है, अपॉन में two square four plus one five, तो कितना हो जाएगा अंडर रूट फाइव। कोई कंफ्यूजन तो नहीं। और ये किसके इक्वल होगा सर, ये होगा आपका रेडियस के इक्वल, क्योंकि वो टेंजेंट है सर्कल की भी, और उस बेसिस पे आप बिना सोचे समझे कौन सा ऑप्शन मार्क कर देंगे सर, ऑप्शन बी सीधे सीधे आपका आंसर होगा। क्या ये क्वेश्चन समझ आया? नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करें, कोई दिक्कत तो नहीं है भाई। सर अगर इसी बात पे अब अगर मैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करूं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है पहले वो देख लेते हैं। अगले सवाल में वो कह रहा है the slope of the tangent when the radius of the circle is maximum. तो सर्कल की रेडियस को मैं मैक्सिमाइज कर दूंगा, पर हमारे पास कर्वेचर क्या है, कर्व है sir y is equals to what, x square plus a x plus one, है ना। टू तो हमने एक ही वैल्यू इस क्वेश्चन के लिए ली थी। बाय द वे कर्व क्या है, y is equal to x square plus a x plus one. अब आप एक बात बताओ, अगर मैं इसकी you know slope of the tangent, तो टेंजेंट तो वापस वही है ना, कहाँ पर आप जीरो कॉमा वन पे निकाल रहे हो, तो टेंजेंट जब आप जीरो कॉमा वन पे निकाल रहे हो तो मैं टेंजेंट क्या लिखूंगा, क्या इस बार मैं t is equal to zero से लिखूँ, आपको कोई परेशानी तो नहीं होगी। T is equal to zero apply किया तो y को y plus y one by two से, so y plus one by two से रिप्लेस किया तो ये हो जाएगा y plus one by two, है ना। एक्स स्क्वायर को x एक्स वन से, so zero into x zero, a x को रिप्लेस किया तो कितना हो जाएगा a, है ना, x को रिप्लेस किया x plus x one by two, तो कितना हो जाएगा x बाई टू, और प्लस वन तो है ही जिसे मैं लिख लेता हूँ टू बाई टू। कोई परेशानी तो नहीं है, ऐसा करने का रीज़न आप समझ ही गए होंगे। सर सीधी सी बात है, आप देख रहे हो कि ये टू हट जा रहा है, है ना, और ये टू और ये टू भी हट जाने हैं, है ना, यहाँ से ये टू हट जाना है, ये टू भी हट जाएगा और ये टू भी मैं हटा देता हूँ, और सीधा सीधा यहाँ पर इक्वल और ये प्लस साइन लगा लेता हूँ। क्या कोई परेशानी है यहाँ तक? आपकी इक्वेशन क्या बन रही है सर? इक्वेशन बन रही है y is equal to a x, ध्यान से देखेगा, वन को वहाँ शिफ्ट किया तो टू माइनस वन, है ना, या फिर इसको ऐसे लिखने के बजाय क्या मैं ऐसा लिखूँ तो आपको चलेगा, ध्यान से देखना, मैं लिखता हूँ इसे ए एक्स, है ना, y को इधर लाए तो माइनस वाई और टू माइनस वन कितना वन, तो ये आपकी टेंजेंट की इक्वेशन बन गई जहां पर ये कर्व y एक्सिस को इंटरसेक्ट करता है। अब मेरे एक सवाल का आप जवाब दीजिए, चूंकि ये जो लाइन है ये टेंजेंट है आपके सर्कल की भी जिसका सेंटर है जीरो कॉमा जीरो पर, उसकी रेडियस है आर, तो जीरो कॉमा जीरो से इसकी परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, वही बात zero into a zero into minus one zero plus one, है ना, अपॉन में under root over a square plus one, तो root over A square plus one ये किसके इक्वल होगा? ये होगा इक्वल टू रेडियस। अब वो क्या पूछ रहा है वो सुनिएगा। वो पूछ रहा है स्लोप ऑफ द टेंजेंट। तो इस टेंजेंट की स्लोप हम निकालेंगे कब? जब आपके सर्कल की रेडियस क्या हो, सर्कल की रेडियस मैक्सिमम। अब आप एक बात बताओ, बहुत ध्यान से इस स्टेटमेंट का जवाब देना। सर आप चाहते हो आर आपका मैक्सिमम हो, आपका वन तो कांस्टेंट है तो ये तो फिक्स्ड है, ये चेंज होगा नहीं। तो इस फ्रैक्शन को बड़े से बड़ा बनाने के लिए इस डिनोमिनेटर को छोटे से छोटा बनाएँगे। सुन रहे हैं आप लोग? डिनोमिनेटर को छोटे से छोटा बनाना मतलब ए स्क्वायर प्लस वन को छोटे से छोटा बनाना। क्या आप देख पा रहे हो सीधे सीधे ऑप्शन में भी आपका आंसर लिखा हुआ है। अगर मुझे ए स्क्वायर प्लस वन को छोटे से छोटा बनाना है, खुद सोच के बताओ, अगर चाहे तो मैं मिनिमाइज करना चाहूँ under root over A square plus one को, या फिर मैं मिनिमाइज कर दूँ ए स्क्वायर प्लस वन को, या फिर मिनिमाइज कर दूँ ए स्क्वायर को, या फिर मैं मिनिमाइज कर दूँ ए को, एक ही बात है। हम जानते हैं सर कि ए जो है आपका वो किससे किसके बीच में है, वो माइनस टू से टू के बीच में है। लेकिन बात ए की नहीं है, बात है ए स्क्वायर की। बात किसकी है? ए स्क्वायर की, क्योंकि ए के होने से कुछ नहीं होगा, यहाँ पर ए स्क्वायर है। ए स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू क्या होगी सर? ए स्क्वायर हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू होगी, क्योंकि ए अगर माइनस टू से टू के बीच है तो हम ये बात जानते हैं कि जो आपका ए स्क्वायर होगा वो कहाँ से कहाँ तक होगा सर? वो जीरो से टू के बीच होगा। और मुझे यहाँ पर ए स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू चाहिए। अगर मुझे ए स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू चाहिए तो मैं क्या कहूँगा? जीरो। क्या आपको ये बात दिख रही है? ए स्क्वायर की वैल्यू जीरो यानी ए की वैल्यू जीरो, और ए की वैल्यू जीरो होने का क्या मतलब है सुनिएगा। सर वाई को वहां शिफ्ट करिए तो y is equal to A x plus one. Shall I say इस टेंजेंट की स्लोप है ए, टेंजेंट की अगर स्लोप है ए, टेंजेंट की अगर स्लोप है ए जो कि हमारे लिए इस सिनेरियो में कितनी है जीरो, तो आप क्या कहेंगे कि सर जब आपके इस parabola के वाई एक्सिस के इंटरसेक्शन पर जो आपने टेंजेंट ड्रॉ की है जो कि उस सर्कल की भी टेंजेंट थी, उसमें जब ये कंडीशन अप्लाई की जाए कि आप रेडियस को मैक्सिमाइज करवाना चाहें तो मैक्सिमम रेडियस तब मिलेगी जब आपकी ए की वैल्यू कितनी हो, जीरो। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। एक आसान सिंपल और डायरेक्ट सा क्वेश्चन जिसमें कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। और ऐसे ही बेसिक से क्वेश्चन आएंगे बेशक जब आप कंसेप्ट्स, आप बारीकियां, आप बेसिक से सिंपल से थॉट्स अप्लाई करना जानते हो तो। क्या इसमें कोई परेशानी? आई थिंक नहीं है। अगर ये क्वेश्चन क्लियर है तो क्या मैं मूव करूं नेक्स्ट क्वेश्चन पर? Here comes another question for the day. क्या बोल रहा है वो? अच्छा बाय द वे इस क्वेश्चन में जब वो बोलता कि वो मैक्सिमम रेडियस कितनी होगी, तो सर जब ए जीरो हो गया तो zero plus one one, one का under root one, one upon one one, तो रेडियस कितनी होगी वन। इन केस वो पूछता कि मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी रेडियस की, I would have said one in case अगर ये सवाल आता तो। अब वो क्या पूछ रहा है? वो पूछ रहा है the minimum area bounded by the tangent and the coordinate axis is. किस किस की बात कर रहा है वो? आपके टेंजेंट की बात कर रहा है और क्लियरली वो क्या बात कर रहा है? कोऑर्डिनेट एक्सिस की। अच्छा एक बात बताओ सर, टेंजेंट की इक्वेशन क्या आ रही है? सर मैंने टेंजेंट की इक्वेशन निकाली थी, वो आपकी आती है a x minus y plus one is equal to zero. Tangent की जो इक्वेशन, कोई कंडीशन आप अप्लाई मत करो, आपकी टेंजेंट की इक्वेशन आती है a x minus y plus one is equal to zero, है ना। अब आप एक बात बताओ, इस एरिया को मिनिमाइज हम कर लेंगे, आप सारी बातें छोड़ो सर, आप एक छोटा सा स्टेटमेंट दो, ये टेंजेंट है कहीं ना कहीं, है ना, और आपके पास एक्सेस है। अब एक बात बताओ, ये टेंजेंट एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कहाँ इंटरसेक्ट करती है, अगर वो मैं पता करना चाह रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, एक बार एक्स की जगह जीरो रख दूंगा। जैसे ही एक्स की जगह जीरो रखा तो वाई की वैल्यू कितनी आई, वन, तो एक कोऑर्डिनेट तो क्या होगा, जीरो कॉमा वन। सिमिलरली एक बार अगर मैंने y की जगह जीरो रखा तो जैसे ही y की जगह जीरो रखा, आप देख रहे हो क्या, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वो आ जाएगी माइनस वन अपॉन ए, है ना, तो कितनी आ जाएगी, minus one upon a comma zero. मैं मान लेता हूँ थोड़ी देर के लिए, बस समझाने के लिए आपको, है ना, ध्यान से सुनिएगा। मैं मान लेता हूँ जो आपकी टेंजेंट है वो कुछ ऐसी है जिसका ऑफ कोर्स जो कि आपकी टेंजेंट है भाई वो कुछ ऐसी सी बनी हुई है मान लो, और जो कि यकीनन तौर पर आपका यहाँ पर जो इंटरसेप्ट लेती है वो कितना है, minus one by a comma zero, है ना, और यहाँ पर जो इंटरसेप्ट लेती है वो कितना है, जीरो कॉमा वन। वो आपसे इस रीजन का, वो आपसे इस रीजन का एरिया पूछ रहा है। आपने कैसे पता किया सर इस रीजन का, क्योंकि आपको देखो ना टेंजेंट और कोऑर्डिनेट एक्सिस, तो टेंजेंट और कोऑर्डिनेट एक्सिस मिलकर ये रीजन बना रहे हैं। ये क्लियरली सर एक राइट एंगल ट्रायंगल है। अगर ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसका एरिया कितना होगा, हाफ बेस इंटू हाइट, तो इसका एरिया होगा हाफ, इसका एरिया होगा हाफ बेस। अब चूंकि आप डिस्टेंस लेते हैं तो माइनस वन अपॉन ए का आप मॉड ले लीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा सर, ये आ जाएगा वन अपॉन मॉड ए, क्योंकि ए नहीं पता ना मुझे कि पॉजिटिव है नेगेटिव, क्योंकि वो माइनस टू से टू के बीच है। और क्या हाइट कितनी है वन, तो यहाँ पर आप मल्टीप्लाई कर देंगे वन। अब अगर इस एरिया को मैं रीराइट करता हूं तो एरिया कितना आता है सर, एरिया आपका निकल कर आ रहा है basically one upon two times mod a. कहा क्या गया था वो देखो, आपसे पूछा जा रहा है कैसा एरिया, आपसे पूछा जा रहा है मिनिमम एरिया। अब आप मिनिमम एरिया को लेकर क्या ओपिनियन रखते हो, आप कैसे निकालोगे कि सर ये एरिया मिनिमम होगा। अब एरिया मुझे मैक्सिमाइज सॉरी मिनिमाइज करना है। अब आप सिंपल सी बात का जवाब दो सर, अगर आपको ये मिनिमम चाहिए, if you wish to have this have a minimum value, आपका न्यूमरेटर तो फिक्स्ड है, अब आपको एरिया मिनिमाइज करना है तो शलाई से आपको ये मैक्सिमाइज करना चाहिए। क्या आप मेरी बात समझ आ रही है? आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो। जब आपको एरिया मिनिमाइज करना है तो ये एरिया है something upon something, numerator fixed है वन, ये भी टू टू फिक्स्ड है। अब आपका जो वेरिएबल है वो कौन है, ये मॉड ऑफ ए। अब मॉड ऑफ ए जब ये आपने लिखा तो क्लियर सी बात है सर, जब आप जानते थे कि जो आपका ए है जो कि माइनस टू से टू के बीच था, तो मैं बिना सोचे समझे कहूँगा कि जब मॉड ऑफ ए की बात आएगी, मैंने ए स्क्वायर को कहाँ से कहाँ तक लिख दिया था, I am really sorry, ये मैंने गलत लिखा था, है ना। ए स्क्वायर जो होगा वो जीरो से फोर तक होगा ना, इनकेस बस ऐसी बात थी वो, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा आंसर पर, पर ए स्क्वायर जीरो से फोर तक जाएगा, बस ऐसी बात है, है ना। जब मैं मॉड ऑफ ए की बात करूंगा तो मॉड ऑफ ए कहाँ से कहाँ तक होगा सर, मॉड ऑफ ए आपका जीरो से टू तक होगा। क्या आप सब इस बात से एग्री करते हो? अब आप एक बात बताओ, मुझे इसे मिनिमाइज करना है, उसके लिए मुझे इसको क्या करना पड़ेगा, मैक्सिमाइज। अब मॉड ए की मैक्सिमम वैल्यू क्या है सर, मॉड ए की मैक्सिमम वैल्यू एनीवे टू है, तो यहाँ पर क्या रख देंगे भाई, यहाँ पर रख देंगे हम टू। यहाँ पर जैसे ही रखा टू, तो one upon two into two कितना, वन अपॉन फोर, यानी आप कौन सा ऑप्शन मार्क करेंगे, आप मार्क करेंगे डी ऑप्शन। इनकेस पूछा जाता कि इस रीजन का मिनिमम एरिया ए की किस वैल्यू के लिए मिलेगा, तो आप क्या कहते हैं, टू। क्या ये पूरा क्वेश्चन, ये पूरा एक्सप्लेनेशन, ये सारी चीज़ें क्लियर है? आई थिंक एक आसान क्वेश्चन था, सारे पार्ट्स अच्छे से क्लियर हुए, किसी में भी कोई डाउट तो नहीं है। एक बेसिक सा सिंपल सा डायरेक्ट सा क्वेश्चन जिसको अच्छे से आप सभी ने समझा। ये हम लिंक्ड आंसर टाइप कैटेगरी के क्वेश्चंस कर रहे हैं। इसी कैटेगरी के क्वेश्चंस और भी हम कई सारे करेंगे जिसमें हम और अच्छे से इनको माइन्यूटली समझेंगे। ये आपकी हम cengage mathematics की तैयारी करवा रहे हैं जो पांच किताबों का कलेक्शन है, coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री। ये आपकी IIT-JEE mains और जे डबल ई एडवांस्ड का आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स का पूरा सिलेबस कवर करवाते हुए एक अच्छी तैयारी करवाती है। और ये सब कुछ हम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं। हम आपको 100% free of cost quality online education दे रहे हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। सेंगेज का पैकेज हम इस तरीके से प्लान करते हैं कि हम हर एक बुक के हर एक चैप्टर को बहुत डिटेल में पढ़ते हैं, क्योंकि हर कंसेप्ट को उसके इलस्ट्रेशन और एग्जाम्पल से कंसोलिडेट करके, उसकी एक्सरसाइजेस के क्वेश्चन से उन कंसेप्ट्स को रिविजिट करके, उस चैप्टर को बाइंड अप करते हैं जे डबल ई एडवांस्ड में आए हुए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को, सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करके। मतलब एक बेहतरीन सी डिटेल आपकी तैयारी है। और हम कोई सब्सक्रिप्शन खरीदने को नहीं कह रहे हैं आपसे, कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, कोई कोई ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन बिल्कुल भी नहीं है। तो बस आप अच्छे से पढ़िए, नोट्स बनाइए, क्वेश्चंस रिवाइज करिए, बस यही की है इस एग्जाम को क्रैक करने की। पॉइंट इज क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करिए। कोई क्वेरी हो तो कमेंट में लिखेगा, हम ज़रूर रिजॉल्व करेंगे अगर क्वेश्चन रेलेवेंट रहा तो, अगर डाउट आपका कंसर्न रेलेवेंट रहा तो। इसके अलावा कोई भी परेशानी हो, I think comment is the best option. So let's call it a day students, we are culminating this lecture here. ख्याल रखिए अपना, थैंक यू सो मच।